नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज के वीडियो में हम बात करेंगे खाना खाने के कुछ विशेष नियम के बारे में जो आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएँगे, उसको सुरक्षित रखेंगे। एक पुरानी कहावत है, खाना दवा की तरह खाना चाहिए, नहीं तो दवा को किसी दिन खाने की तरह खाना पड़ेगा। कुछ खाने ऐसे होते हैं जिनमें ये कहावत 100% लागू होती है, जैसे नमक। नमक यदि आप ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं तो आपकी प्रतिरोधक क्षमता को नमक कमजोर करता है। किडनी में ज़्यादा सोडियम उत्सर्जित होने लगता है नमक के ज़्यादा इस्तेमाल से। इसमें डोमिनो इफेक्ट यानी रिएक्शन होता है, चेन रिएक्शन बोलते हैं इसको, जिसके कारण बैक्टीरिया संक्रमण से लड़ने की क्षमता बॉडी की कम हो जाती है। गाइडलाइंस के अनुसार प्रतिदिन एक टीस्पून नमक लगभग तेईस सौ मिलीग्राम के समथिंग एक वयस्क व्यक्ति को खाना चाहिए। इसके बाद नंबर आता है सबसे ज़्यादा नुकसानदायक चीज़ों में शक्कर का, सफ़ेद शक्कर, ब्राउन शुगर खाते हैं जो, वो उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, सफ़ेद जो है वो उसके नुकसान की बात कर रहा हूँ। ब्राउन शुगर नुकसान कम करती है। ऐसे ही यदि आप जो नमक है वो सेंधा नमक खाते हैं वो भी नुकसान कम करता है। ऐसे ही सफ़ेद चावल, सफ़ेद ब्रेड, ये सब नुकसान करती है। लेकिन यदि ब्राउन राइस या आप ब्राउन ब्रेड खाते हैं तो ये इनका नुकसान कम हो जाता है। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ सफ़ेद चीज़ों की, सफ़ेद नमक, सफ़ेद शक्कर। शक्कर जो है इम्यून सेल के बैक्टीरिया की लड़ने की क्षमता को कम कर देती है। इसको यदि आप खाते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, चीनी जैसी शरीर में जाती है, कोशिकाओं के संक्रमण से लड़ने की ताकत को ये कम कर देती है। रिसर्च कहती है कि हमें 25 ग्राम तक शक्कर का अधिकतम सेवन प्रतिदिन करना चाहिए। इसके बाद नंबर आता है कैफीन का। कैफीन यदि आप ज़्यादा लेते हैं तो आपकी नींद पर सीधा-सीधा असर ये डालता है। नींद पूरी नहीं होती है, इसके कारण इन्फेक्शन का खतरा, इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, कई सारी और भी चीज़ें इसकी वजह से बढ़ जाती हैं। तो चाय यदि आप पीते हैं तो इसको कम से कम सोने के छः घंटे पहले तक चाय कॉफ़ी दोनों आखिरी बार पिए, इसके बाद ना पिए तो इसके जो नुकसान हैं काफ़ी हद तक कम किए जा सकते हैं। अब क्या खाना चाहिए जिनसे आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो? इसके लिए सबसे ज़्यादा फाइबर, फाइबर युक्त यदि आप खाना खाते हैं तो आपको नींद अच्छी आएगी, इम्यून सिस्टम मजबूत होगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी ग्रो करेगी। रोज कम से कम 30 ग्राम आपको फाइबर फूड खाने चाहिए। इनके कुछ स्रोत भी बता देता हूँ, सब्जियां, फल, दालें, नट्स, इन्हें आप रोजाना खाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद सबसे बेहतर चीज है हरी सब्जियां। हरी सब्जियां आपके शरीर को विटामिन सी, विटामिन ए देती हैं, जिनसे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी काफ़ी तेज़ी से बढ़ती है। इसके अलावा आंतों को बायोएक्टिव कंपाउंड भी मिलते हैं। आंतों में 70 से 80 प्रतिशत इम्यून सेल पाए जाते हैं, इसलिए आपको हरी सब्जियों का अधिकतम सेवन करना चाहिए। सलाद, इसके अलावा आप ब्रोकली, अंकुरित स्प्राउट यदि आप खाते हैं तो ये काफ़ी अच्छा आपकी सेहत के लिए रहता है। तो ये खाने की कुछ नियम है, अच्छा खाएं, कम खाएं और स्वस्थ रहें। तो ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।